नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करता हूँ बहुत अच्छे और अपने अपने परिवार का बहुत अच्छे से ध्यान रख रहे हैं। तो आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्या किया दोस्तों, जाइए नहीं तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए ना, पैसा थोड़ी लगता है इस काम का। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि आप गैबन का ई-वीज़ा कैसे अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा दोस्तों। दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा कंट्री आजकल ई-वीज़ा सिस्टम पे माइग्रेट कर रहे हैं, जो कि ट्रैवलर्स के लिए और इवन गवर्नमेंट के लिए प्रोसेसिंग के लिए के लिए भी बहुत सुविधाजनक बात है। बस एक बात क्लैरिफाई करो तो दोस्तों कि मैं कोई इमिग्रेशन कंसल्टेंट या गवर्नमेंट बॉडी नहीं हूँ, तो अगर आप इस वीडियो से कुछ ले रहे हैं अपने रिस्क पर ले रहे हैं, और जो भी इन्फॉर्मेशन आप इसमें देखोगे जो फिलअप किया जाएगा वो सैम्पल रहेगा, माने कोई रियल आदमी का इन्फॉर्मेशन नहीं। तो आपको जब फिलअप करनी है आपको अपने हिसाब से करनी है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। दोस्तों आपके सामने मैंने इमिग्रेशन गैबन की ऑफिशियल वेबसाइट खोली है। इसमें देखिए देखिए स्टेप्स दिए हुए हैं। ये देखिए चार स्टेप में करना है, वीज़ा टाइप सेलेक्ट करना है, फॉर्म फिल करना है, डॉक्यूमेंट्स डालना है, सबमिट, और उसके बाद कॉस्ट वगैरह भी वहाँ पर दी गई है कि किसमें कितना फ़ी लगेगा, प्रोसेसिंग टाइम क्या है, वो देखिए सेवेंटी टू आवर्स को में, ठीक है, और कितना ड्यूरेशन के लिए मिलता है, और एक्सटेंशन वगैरह के लिए क्या क्या उसमें रूल्स हैं ये भी दिया गया है, और पेमेंट ऑन अराइवल क्या तो वो भी इन्फॉर्मेशन। तो देखिए आपसे पता पूछा किस तरह का चीज़ है, सिंगल या मल्टीपल। मल्टीपल करोगे तो उसका आपको सिक्स मंथ्स का ऑप्शन आ रहा है, सिंगल करोगे तो उसका आपको वेरियस ऑप्शंस आएंगे। तो जो भी आपके हिसाब से अप्रोप्रिएट है आप वो सेलेक्ट कर लोगे और नेक्स्ट स्टेप पे जाओगे। अब यहाँ पर आपको डेट, एप्लीकेशन की डेट डालनी पड़ती है और और अपना पर्सनल इन्फॉर्मेशन यहाँ पर name, details, date of birth, ये सारे सैम्पल है दोस्तों, ठीक है। आपको अपने हिसाब से ही देना है, ना कि जो इस वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो मान लीजिए आप इंडिया से हो तो आप इंडिया डालोगे, जो भी आपका है आप उस हिसाब से उस पर फिलअप करोगे। बहुत सिंपल है दोस्तों। ईमेल, पासपोर्ट डिटेल्स, ये सब हमेशा दोस्तों बहुत केयरफुली भरने का है, और सबमिट करने से पहले एक बार आप वेरीफाई ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि बहुत बार लोग छोटी मोटी मिस्टेक्स कर देते हैं, उसके बाद काफ़ी स्ट्रगल करते हैं कि भाई वो अब मिस्टेक हो गई, अब मैं इसको कैसे ठीक करूँ। तो ये चीज़ से आप बचें और इसको बहुत अच्छे तरह से आप इस पर सबमिट करें। यहाँ पे वहाँ पे गैबन में जो आपका कॉन्टैक्ट है उसका इन्फॉर्मेशन पूछा जा रहा है, होटल नेम, जो भी आप जहाँ पे आपने अपना ट्रिप प्लान किया है वो। तो ये स्टेप पूरा करने के बाद तीसरे स्टेप पर आपको जाकर अपने डॉक्यूमेंट सबमिट करने हैं, और चौथे स्टेप पर वो आपका फॉर्म ये फिलअप हो जाएगा। तो इतना सिंपल है दोस्तों। उसके बाद ये सेवेंटी टू आवर्स में अगर अप्रूव हो जाए तो हो जाएगा, और आप चेक स्टेटस भी कर सकते हो, ईमेल, पासपोर्ट नंबर ये सब डाल के। तो यही है दोस्तों।
जैसा कि आपने देख लिया, प्रोसेस काफ़ी सिंपल है। आशा करता हूँ आपको पसंद आया हो। वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा दोस्तों और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर कीजिएगा। धन्यवाद।